गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों।
प्यारे बच्चों, एक्सरसाइज 2.2 स्टार्ट कर रहे हैं हम। 2.2 से क्वेश्चन नंबर फर्स्ट ले रहे हैं। क्या कहा है? If you subtract half from a number, क्या कहा है? फ्रॉम अ नंबर, किसी नंबर से वन बाई टू सब्ट्रैक्ट करना है ना, माइनस करना है, कोई नंबर है, and multiply the result by one by two. तो सब्ट्रैक्ट करने के बाद जो हमको मिली हुई जो एक्सप्रेशन मिला है उसको वन बाई टू से मल्टीप्लाई करो। फिर क्या कहा, you get one by eight, तो वो किसके इक्वल हो गया, वन बाई एट के। तो व्हाट इज द नंबर, तो वो नंबर क्या है, तो ये नंबर अभी हमको पता नहीं है। तो जो चीज़ अननोन हो उसको हम क्या मान लेते हैं, एक्स। तो हमने क्या मान लिया, let the number be x, जो नंबर निकालना है उसको हमने एक्स। तो जो चीज़ मालूम नहीं होती है वो वेरिएबल कहते हैं हम लोग, है ना। तो ये एक्स वेरिएबल निकालना है जिसका मान मालूम नहीं है अभी हम। तो क्या कह रहा है, subtract one by two from a number, a number है एक्स, तो एक्स में से वन बाई टू माइनस करना है। So therefore according to question क्या हो जाएगा, इस एक्स में से वन बाई टू माइनस करो। ठीक है बच्चों, फिर आगे क्या कह रहा है, एंड मल्टीप्लाई द रिजल्ट. तो ये जो संख्या आई माइनस करने के बाद, इस पूरे को काई से मल्टीप्लाई करो, वन बाई टू से। Multiply the result by one by two, you get, तो इसका मान जो हुआ वो वन बाय एट हो गया बच्चों। You get one by eight. तो व्हाट इज द नंबर, तो बच्चों अब ये क्वेश्चन बन गया हमारे लिए, इसको हमको सॉल्व करना है। तो क्या करेंगे भैया इसको सॉल्व करने के लिए, तो चाहे तो हम क्या कर लें, सबसे पहले ये x का मान निकालना है ना बच्चों, ये x के आगे पीछे कुछ नहीं होना चाहिए। तो सबसे पहले तो यहाँ इसके आगे वन बाई टू है यहाँ पर, तो क्या करें, दोनों तरफ हम ये टू से मल्टीप्लाई कर देते, ये वन बाई टू, टू से टू कैंसिल हो जाएगा ना बच्चों। तो हम क्या करेंगे, ये तराजू है, मैंने बताया था ना इक्वेशन एक प्रकार का तराजू होता है जो दोनों तरफ बैलेंस करना रहता है, मतलब बैलेंस रहता है, जो भी ऑपरेशन करते हैं दोनों तरफ करना रहता है। हमको ये टू वन बाई टू हटाना है तो टू से दोनों तरफ मल्टीप्लाई करेंगे। तराजू में सामान दोनों तरफ निकालना पड़ेगा या दोनों तरफ रखना पड़ेगा, तभी बैलेंस रहेगा।
देखो बच्चों, हमने यहाँ लिख दिया multiply both side by two, तो टू से इधर भी मल्टीप्लाई कर रहे हैं, इधर भी, तो यहाँ पर टू मल्टीप्लाई इस संख्या में टू का मल्टीप्लाई कर दिया, इधर वन बाई एट में टू का मल्टीप्लाई कर दिया। तो देखिए ये टू से ये टू कैंसिल हो गया, इस टू से ये कैंसिल किया तो फोर आ गया। अब अब आगे की स्टेप क्या है, देखिए यहाँ बचा x minus one by two, ये तो वन हो गया ना बच्चों, वन का मल्टीप्लाई करेंगे तो संख्या ऐसी रहेगी एज इट इज, और यहाँ इसको कैंसिल किया तो बचा one into one, one by four. अब आपको सिर्फ किसी भी इस LINEAR EQUATION को सॉल्व करना है, यानी variable का मान निकालना है, तो उस variable को अकेला रखना, अकेला यानी उसका कोएफिशिएंट सिर्फ वन होना चाहिए, उसके आसपास बाकी सब संख्याएँ हटाना है। तो अब आपको माइनस वन बाई टू हटाना, तो क्या करें बच्चों, यानी इसमें प्लस वन बाई टू दोनों तरफ ऐड कर दें तो माइनस प्लस कैंसिल हो जाएगा। तो हम क्या कर देंगे अगली स्टेप में, दोनों तरफ वन बाई टू, यानी आप जो भी ऑपरेशन एक तरफ करेंगे वही ऑपरेशन दूसरी तरफ भी करना है। तो हमने क्या करा, यहाँ वन बाई टू ऐड किया, ठीक है ना बच्चों। तो बच्चों क्या लिख दिया, adding one by two both the sides, और वन बाई टू इधर भी ऐड किया इधर भी ऐड किया, तो ये minus one by two plus one by two cancel हो गया। तो आपके पास बचा एक्स इज इक्वल टू, देखिए यहाँ पर ये दोनों संख्याएँ तो, अ, डिनोमिनेटर में फोर और टू है, तो इसका एलसीएम लेंगे। तो आपको एलसीएम लेना आता होगा, फोर और टू का एलसीएम क्या आ जाएगा, फोर आ जाएगा, है ना। तो फोर से फोर को डिवाइड करेंगे तो वन टाइम गया तो वन मल्टीप्लाई वन, टू से फोर को डिवाइड करेंगे टू आएगा तो वन मल्टीप्लाई टू। एलसीएम लेना आता होगा बच्चों आपको, है। तो एक्स इज इक्वल टू ये हो गया one plus two by four, तो ये आंसर आ गया थ्री बाय फोर। तो three by four is required number, तो यहाँ लिख देंगे hence the required number, required जो हमने माना था ना x, required number x is क्या हो गया थ्री बाय फोर, ये हमारे आंसर हो गए। तो ये क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा बच्चों, बहुत सिंपल क्वेश्चन है। आप अब दोबारा से वीडियो को रिवाइज करके देख लेंगे, पूरा समझ में आ जाएगा। ओके, थैंक यू बच्चों। प्यारे बच्चों, एक्सरसाइज 2.2 से क्वेश्चन नंबर सेकंड ले रहे हैं। क्या कहा है देखिए, the perimeter of a rectangular Rectangular swimming pool is 154 metre, यानी एक कोई स्विमिंग पूल है बच्चों जिसकी चारों भुजाओं का सम, रेक्टेंगुलर है तो चार भुजाएँ रेक्टेंगल की, और इन सभी का पेरीमीटर कैसे कहते हैं, इन सभी भुजाओं के सम को पेरीमीटर कहते हैं। तो यहाँ से घूमकर वापस यहाँ आ गए तो टोटल लेंथ कितनी है इसकी, 154 मीटर, ठीक। Its length is twice 2 metre more than twice its breadth, है ना। तो वो कह रहा है इसकी जो चौड़ाई है उससे इसकी लंबाई की दुगने से दो ज़्यादा है। अगर उसकी चौड़ाई अगर x मानते हैं तो x के डबल से दो ज़्यादा, x का डबल टू एक्स और उससे मोर मतलब प्लस करना है, और ट्वाइस का मतलब होता है मल्टीप्लाई यानी दुगना, तो x का दुगना दो हो गया और टू मोर है ना, तो टू मोर यानी दो इस दुगने के से दो ज़्यादा, ऐसा कह रहा है। फिर से समझिए, the perimeter of rectangular swimming pool is 154 metre, its length is twice metre more than twice its breadth, इसकी ब्रेथ के दुगने से दो मीटर ज़्यादा है, क्या है इसकी लेंथ। तो ये तो लेंथ हो गई, ये ब्रेथ हो गई, तो जितनी लेंथ इधर है उतनी उधर हो गई रेक्टेंगल में, जितनी इधर ब्रेथ है इधर इधर चौड़ाई भी उतनी ही होगी। तो what are the length and breadth, तो आपको लंबाई और चौड़ाई निकालना, तो ये तो चौड़ाई हो गई और ये लंबाई हो गई। तो हमने यहाँ लिख लिया let breadth of the pool, pool swimming pool मतलब बी एक्स मीटर, ये चौड़ाई एक्स मान ली तो लंबाई अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन क्या हो गई, टू एक्स प्लस टू। अब क्या कहा है हम जानते हैं पेरीमीटर को फार्मूले में लिखेंगे तो ऐसा लिखेंगे, देखिए दो बार लंबाई जोड़ेंगे दो बार चौड़ाई, तो दो कॉमन निकाल लिया तो फार्मूला बन गया ट्वाइस एल प्लस बी। तो ऐसे भी लिख सकते हो या चारों को जोड़ के भी लिख सकते हो, आप जैसा चाहे वैसा। अब यहाँ से आगे बढ़ते हैं तो आपको पेरीमीटर दिया है 154 मीटर, ये हो गया टू एज इट इज, और लेंथ की जगह हमने लिख दिया बच्चों यहाँ पर टू एक्स प्लस टू, ये क्या है लेंथ है, और ब्रेथ की जगह क्या लिख दिया एक्स, ये लंबाई हो गई ये चौड़ाई हो गई। समझ में आ रहा है बच्चों? अब क्या करेंगे, पहले बोर्ड मास से पहले ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे, तो यहाँ 154 एज इट इज रहने दीजिए आप, 2 भी ऐसा ही रहने दीजिए, और इसको सॉल्व किया तो ये हो गया थ्री एक्स प्लस टू, ठीक है बच्चों, क्या हो गया? थ्री एक्स प्लस टू। अब यहाँ से आगे बढ़ते हैं तो हमको इसमें पहले x निकालेंगे तब तो चौड़ाई आएगी, और x आ गया तो फिर लंबाई भी आ जाएगी। तो x निकालने के लिए इस इक्वेशन को सॉल्व करना पड़ेगा। तो सॉल्व करने के लिए x को छोड़ के इसके आगे पीछे जो भी है सबको हटाना है। तो अभी ये तराजू है आपकी, मान लीजिए तराजू में दोनों तरफ कुछ वेट है, अगर यहाँ से टू हटाना तो इधर से भी टू हटाना पड़ेगा। तो हमने क्या करा, पहले टू से डिवाइड करेंगे दोनों तरफ। तो क्या करा, नेक्स्ट स्टेप में हमने क्या करा, दोनों तरफ किससे डिवाइड कर दिया बच्चों, दो से डिवाइड कर दिया। यानी तराजू में जो भी ऑपरेशन करेंगे दोनों साइड एल एच एस और आर एच एस में सेम करना होगा। तो यहाँ पर हम नोट कर लेते हैं। तो बच्चों यहाँ लिख दिया dividing both sides by two. अब देखिए ये टू से तो ये टू कैंसिल हो गया, और टू से इसको कैंसिल करेंगे तो दो सात ही चौदह, दो सात ही चौदह, यानी क्या आ गया प्यारे बच्चों, सेवेंटी सेवन। और यहाँ क्या बचेगा, थ्री एक्स प्लस टू। फिर अब इस टू को हटाना है पहले, तो टू को हटाना है यानी ये प्लस टू तो माइनस टू कर दे तो हट जाएगा। तो माइनस टू यानी यहाँ से दोनों तरफ तराजू के दोनों तरफ से दो दो किलो का वेट हटा रहे हैं या दो दो ग्राम दोनों तरफ से कम कर रहे हैं, यानी इक्वल अमाउंट में संख्याएँ जोड़ सकते हैं, घटा सकते हैं या डिवाइड या मल्टीप्लाई कर सकते हैं, है ना। इक्वेशन का ये रूल्स है। तो यहाँ पर क्या करा है, टू सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं हम, क्या कर रहे हैं, दो दोनों तरफ सब्ट्रैक्ट करेंगे तो इधर भी दो माइनस होगा तो इधर भी हमने क्या करा, दो माइनस किया, ये दो माइनस दोनों तरफ हमने सब्ट्रैक्ट कर दिया। तो बच्चों यहाँ क्या लिख दिया, सब्ट्रैक्टिंग टू बोथ साइड्स। तो देखिए ये टू से ये टू तो कैंसिल हो गया बच्चों। तो नेक्स्ट स्टेप में हमारे पास क्या मिल गया बच्चों, ये टू माइनस क्या सेवेंटी सेवन में से तो क्या मिलेगा, सेवेंटी फाइव, और इधर क्या बचा, थ्री एक्स। अब चूंकि किसी भी इक्वेशन को सॉल्व करना है यानी variable का वैल्यू निकालना है मीन्स एक्स, तो अभी एक्स के आगे थ्री है तो थ्री हटाना है। तो थ्री हटाने के लिए क्या कर दें बच्चों, हम थ्री से दोनों तरफ डिवाइड कर दिया हमने। तो थ्री से दोनों तरफ जब डिवाइड करेंगे तो यहाँ पर इस तरफ भी डिवाइड करना पड़ेगा और इधर भी डिवाइड करना पड़ेगा। ऑपरेशन दोनों तरफ सेम होता है तो हम यहाँ पर लिख देंगे कि dividing both side by two three. तो थ्री से सेवेंटी फाइव को डिवाइड करना तो सबको आता होगा भैया, तो पच्चीस तिया पिचहत्तर होता है, तो थ्री से डिवाइड करेंगे तो इधर कितना मिल जाएगा, पच्चीस। थ्री से थ्री कैंसिल हो गया तो यहाँ क्या मिला, एक्स। तो ये तो आंसर आ गया आपका, यानी एक्स का वैल्यू आ गया आपका। तो दिस इम्प्लाइज क्या हो गया, एक्स बराबर ट्वेंटी फाइव मीटर। ये क्या है? एक्स क्या चीज़ है बच्चों? चौड़ाई है। तो चौड़ाई बराबर तो 25 मीटर हो गया तो लंबाई अब हम किससे निकाल लेंगे? लंबाई टू एक्स प्लस टू है तो पच्चीस दूनी पचास और दो बावन यानी फिफ्टी टू मीटर आपकी लेंथ हो जाएगी। तो बच्चों लास्ट में हमने क्या नोट कर लिया यहाँ पर कि ब्रेथ ऑफ द पूल जो हो जाएगी वो x मान रखी तो x का मान 25 मीटर आया तो 25 मीटर तो चौड़ाई हो गई बच्चों। और लंबाई मान लिया मतलब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन क्या है, टू एक्स प्लस टू है, तो x का वैल्यू 25 तो 25 टू जा फिफ्टी प्लस टू, फिफ्टी प्लस टू यानी फिफ्टी टू मीटर क्या आ गई, उसकी लेंथ आ गई और 25 मीटर उसकी ब्रेथ आ गई। तो इस पुल की जो लंबाई है वो 52 हो गई और चौड़ाई हो गई 25 मीटर। तो यहाँ पर ये क्वेश्चन आपका कंप्लीट होता है। ओके, थैंक यू बच्चों।